हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट यूजफुल टॉपिक के बारे में। आज हम बात करेंगे pacemaker लगाने के बाद या कार्डियक के जो डिवाइसेस होते हैं, A I C D, C R T devices, ये सब डिवाइसेस लगाने के बाद क्या precautions होते हैं, क्या-क्या चीज़ों के बारे में pacemaker लगाए वाले पेशेंट्स को सावधानी बरतनी चाहिए, इस बारे में बात करेंगे। ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट और यूजफुल है उन सारे ही पेशेंट्स के लिए जिनके कोई पहले भी device लगाया हुआ है, pacemaker है, A I C D, C R T या इस तरह का कोई भी कॉम्बिनेशन device उनको अगर लगाया हुआ है तो ये सारी चीज़ें उनके लिए एप्लीकेबल है और काफ़ी कॉमन क्वेश्चन है जो लोग हमसे पूछते हैं। स्पेसिफिक चीज़ जो लोग हमसे पूछते हैं उस बारे में बात करते हैं। क्या पेशेंट मोबाइल फ़ोन यूज़ कर सकता है? देखिए, मोबाइल फ़ोन में एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक device होता है, थोड़ा बहुत मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करता है, बहुत ज़्यादा नहीं करता है, और इसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वो pacemaker को बंद कर देगा या अफेक्ट कर देगा, इसके चांसेस बहुत कम है। लेकिन फिर भी ये बोला जाता है कि उस पॉकेट में जहाँ पे pacemaker लगा है उस साइड पे पॉकेट पे pacemaker को ना रखें, उस कान में pacemaker को ना यूज़ करें जहाँ पे device लगा है, राइट कान में यूज़ करें तो ज़्यादा अच्छा है। हालांकि इससे pacemaker को बहुत फ़र्क पड़ेगा ऐसा यूजली नहीं है, लेकिन हाँ आप थोड़ा ध्यान रखें तो ज़्यादा अच्छा है। घरेलू उपकरण यानी हाउस होल्ड इक्विपमेंट्स का क्या pacemaker के device के यूजेज पर कुछ फ़र्क पड़ेगा? घरेलू उपकरण में खासकर जैसे माइक्रोवेव है, अवन्स है, इस तरह की चीज़ों में थोड़ा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक करंट रहता है, तो ये pacemaker के वर्किंग को थोड़ा अफेक्ट कर सकता है, पर ज़्यादातर इनका वोल्टेजेस वगैरह इतने ज़्यादा कम रहते हैं कि pacemaker को ज़्यादा अफेक्ट नहीं करता है, तो इससे बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। आ, अगर पेशेंट को एमआरआई स्कैन करवाना है <coughs> तो दिक्कत आती है। pacemaker दो तरह के होते हैं, एक एमआरआई कंपैटिबल और एक नॉन एमआरआई कंपैटिबल। पहले ज़माने में ज़्यादातर लोग patient non MRI compatible pacemaker ही यूज़ करते थे, और कोई स्पेसिफिक पेशेंट जिसको आगे ब्रेन स्कैनिंग की ज़रूरत है या उम्र दराज है या बोन स्कैनिंग की ज़रूरत है, वहाँ पे एमआरआई कंपैटिबल यूज़ करते थे कि उसका कॉस्ट ऑलमोस्ट डबल होता था। अभी इंटरनेशनल गाइडलाइंस ने ऑलमोस्ट कंपलसरी कर दिया है कि ज़्यादातर हर device को कंपनीज अभी ज़्यादा से ज़्यादा डिवाइसेस को एमआरआई कंपैटिबल बनाने लगी है। तो आज के डेट में लगभग 70 टू 80% pacemaker जो यूज़ होते हैं, हालांकि थोड़ा कॉस्ट ज़्यादा होता है पर वो एमआरआई कंपैटिबल होते हैं, या एटलीस्ट उसकी लीड ज़रूर एमआरआई कंपैटिबल होनी ज़रूरी है, क्योंकि अगर लीड एमआरआई के मैग्नेट के संपर्क में आ गए और लीड बाहर आ गई तो बहुत बड़ा दिक्कत हो जाएगा। इसलिए ज़्यादातर हर pacemaker की लीड ज़रूर आजकल एमआरआई कंपैटिबल होती है। device का जो डब्बा है, मेटल का टिन कैन जो है, वो एमआरआई कंपैटिबल है या नहीं, वो केस टू केस या पेशेंट टू पेशेंट डिफर करता है, ये मशीन टू मशीन डिफर करता है। लेकिन ज़्यादातर आजकल 70 टू 80% डिवाइसेस जो लगाए जाते हैं वो एमआरआई कंपैटिबल होते हैं। इवन 3 टेस्ला एमआरआई तक वो झेल सकते हैं। ज़्यादातर एमआरआई जो यूज़ होता है वो 1.5 टेस्ला एमआरआई होता है, ज़्यादातर जो एमआरआई <coughs> के ज़्यादातर सेंटर्स पे यूज़ होती है मशीन। पर इवन ज़्यादातर आजकल जो नए pacemakers आ रहे हैं वो 3 टेस्ला एमआरआई तक को झेल सकते हैं, तो उसके में से वो बंद नहीं हो जाएंगे। एमआरआई से बेसिकली device बाहर आ जाएगा ऐसा यूजली नहीं होता है, लेकिन हाँ एमआरआई के संपर्क में आने से device का पेसिंग अफेक्टेड हो सकता है, पेसिंग बंद हो सकता है, पेसिंग कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है। तो अगर पेशेंट को नॉन एमआरआई कंपैटिबल अगर device लगाया गया और उसको एमआरआई एक्चुअल में करवानी है तो device को बंद करना चाहिए। हालांकि कंपनी वाले फिर भी रिकमेंड करते हैं कि device को आप एमआरआई में बिल्कुल ना यूज़ करें अगर वो नॉन एमआरआई कंपैटिबल है, क्योंकि वो इस बात की कोई जवाबदारी नहीं लेते कि device में डिसलॉजमेंट तो नहीं होगा या device में कोई फंक्शनिंग में प्रॉब्लम नहीं होगी बंद करने के बावजूद भी या एसिंक्रोनस मोड में करने के बावजूद भी। एसिंक्रोनस मोड का मतलब ये है कि device को हम नॉन पेसिंग मोड में कर देते हैं और वो बाहर की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नल्स को डिटेक्ट नहीं करता, उसका सेंसरी सिस्टम बंद हो जाता है, सिर्फ खाली वो करंट देता रहता है एक लो वोल्टेज में, उसको वी ओ ओ मोड बोलते हैं, यानी कि पेशेंट को खाली पेसिंग मिलेगी लेकिन उस दौरान कोई लीड सेंस नहीं करेगा कि अंदर का करंट सिस्टम में क्या उसको बाहर से करंट आ रहा है, उसको वी ओ ओ मोड बोलते हैं। अगर मान लीजिए वी ओ मोड के लिए वैसे तो ज़्यादातर ज़रूरी है कि आपको जो टेक्नीशियन ने किया है उस कंपनी के टेक्नीशियन वाले को आप बुला के device को उस मोड में कराइए, वो अपना मैग्नेटिक वॉन्ड जो है उसके ऊपर रख के उस device को डिसेबल करते हैं और आपको आ, उसके बाद आप एमआरआई, अगर एमआरआई कंपैटिबल device है तो भी ऐसा करना चाहिए, तो वो आप उसके बाद यूज़ कर सकते हो। ये चीज़ें surgery के बाद भी अवेल रिक्वायर्ड है। अगर किसी पेशेंट को जिनको पहले pacemaker लगा है, अगर उनको नॉन कार्डियक surgery भी कोई करवानी है जहाँ कॉटरी का यूज़ होगा तो वहाँ पे भी ये device को बंद करवाने का ज़रूरत पड़ता है। वहाँ पे भी आप surgery से पहले टेक्नीशियन को बुला करके device को एसिंक्रोनस मोड पे करवाने के लिए प्रोग्राम करते हैं, वो मशीन से अपने प्रोग्राम कर देता है, device एसिंक्रोनस मोड में चला जाता है, फिर आप surgery करवा सकते हो, फिर आप एमआरआई भी करवा सकते हो। पर एमआरआई सिर्फ एमआरआई कंपैटिबल डिवाइसेस में ही कराइए, अदरवाइज नॉन एमआरआई कंपैटिबल में मत कराइए, क्योंकि कंपनी वाले मना करते हैं, रिस्की हो सकता है। surgery का ये है कि ऑब्वियसली अगर surgery करवानी है, चाहे कंपैटिबल है चाहे नॉन कंपैटिबल है, आपको surgery करवाने से पहले वी ओ मोड में device को कर देना चाहिए और उसके बाद आप surgery करवा सकते हो। surgery में ज़्यादातर बाइपोलर कॉटरी यूज़ करना चाहिए, मोनोपोलर या यूनिपोलर कॉटरी को अवॉइड करना चाहिए। surgery करते समय device का फंक्शनिंग इफेक्ट हो सकता है। कॉटरी में जो इलेक्ट्रिक करंट होता है उससे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है, इससे आपका device अफेक्टेड हो सकता है। तो कोई भी surgery करने से पहले आपके pacemaker टेक्नीशियन को कॉल करके पूछ लें। अगर फिर भी आ, ऐसा है कि आप ऐसी जगह पे रह रहे हो जहाँ आपको पता ही नहीं है कि कौन सी कंपनी का pacemaker है, या आपको ये नहीं पता कि भाई कौन सी जगह पे टेक्नीशियन मिलेगा जो मेरे device को ये प्रोग्राम करेगा, तो एक बड़े साइज़ का मैग्नेट कई बार कंपनी वाले से भी ले सकते हो या कई बार मार्केट से परचेज कर सकते हो। वो मैग्नेट को अगर आप device के ऊपर रख दे तो device उस समय एसिंक्रोनस मोड में चला जाता है और ऑटोमेटिकली वो कुछ भी सेंस नहीं करेगा। तो वो ऐसे आप अपनी surgery को कंप्लीट कर सकते हैं, बाद में मैग्नेट को हटा देंगे तो अपना काम करेगा। ये एक तरीका है उन लोगों के लिए जब pacemaker को ऐसी सर्कमस्टांस में वो जा रहे हैं जहाँ बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड है, तो वहाँ पे एक मैग्नेट जो कंपनी वाले से आप ले सकते हो, उसको आप device पर रख दो तो आपका काम हो जाएगा। ज़्यादातर एमआरआई कंपैटिबल डिवाइसेस सबको ही लगनी चाहिए, लेकिन फिर भी अगर किसी को ऑर्थोपेडिक प्रॉब्लम्स है, किसी को जॉइंट प्रॉब्लम्स है या ब्रेन की प्रॉब्लम्स है, उम्र दराज पेशेंट है, तो वहाँ एमआरआई कंपैटिबल device ज़्यादा फेवरेबल है। पर ऑब्वियसली उसमें कॉस्ट तो आपका बढ़ ही जाता है, तो वो आपको थोड़ा दिक्कत तो देगा। Regular MRI non compatible devices के कंपैरिजन में कंपैटिबल device में लगभग ट्वेंटी थर्टी परसेंट कॉस्ट बढ़ जाता है, वो आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है।
जब कभी भी आप कोई ऐसे एरिया में जा रहे हैं जहाँ हाई या हेवी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड है, जैसे ट्रांसफार्मर्स हैं, बड़े इलेक्ट्रिकल करंट के सप्लाईज है, तो वहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि आपको device डिसलॉज नहीं हो जाए या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के संपर्क में आके बंद नहीं हो जाए, तो आपको ध्यान रखना है। और ऐसी जगहों पे आपको नहीं जाना है जहाँ पे भी बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड, बड़ी वोल्टेज वहाँ पे है। और कहीं पे भी अबनॉर्मल जगह पे, ऐसी जगह पे आप जा रहे हो जहाँ पे मेटल डिटेक्टर वगैरह से चेकिंग होनी है, तो आप एक pacemaker का कार्ड यूज़ कर सकते हैं। ये pacemaker का कार्ड नॉर्मली कंपनी वाले आपको देते हैं, तो आप उसको अपने पॉकेट में रख सकते हो। उसमें pacemaker की सारी डिटेल्स और आपका नाम और रजिस्ट्रेशन नंबर सब कुछ रहता है। अगर कार्ड खो जाए तो कंपनी वाले से वापस रिक्वेस्ट करके आप फिर से ले सकते हो, ये भी थोड़ा चार्जेस उसका ले सकते हैं, पर वो कार्ड को हमेशा पर्स में रखना चाहिए ताकि ऐसी जगह पे आप वो कार्ड दिखाओ तो वो मेटल डिटेक्टर से आपकी चेकिंग नहीं करेंगे, क्योंकि मेटल डिटेक्टर में भी वो मैग्नेटिक फील्ड होता है जिससे आपका pacemaker का वर्किंग थोड़ा अफेक्ट हो सकता है। बहुत ज़्यादा अफेक्ट नहीं हो जाएगा, जान नहीं चली जाएगी, लेकिन आपका device सडनली बंद हो सकता है, तो चक्कर खा के आप बेहोश हो जाओ, वैसा हो सकता है। device में मैग्नेट को हटा देंगे तो वापस ठीक हो जाएगा, पर थोड़ा प्रिकॉशन रखें तो ज़्यादा अच्छा है। ज़्यादातर ऐसे पेशेंट्स को अगर बाहर भी कहीं पे भी जा रहे हो तो भी pacemaker का कार्ड हमेशा अपने पास रखना चाहिए, क्योंकि इमरजेंसी में अगर कोई कारण से अनकॉन्शियस हो गए, कुछ हो गए, तो pacemaker का कार्ड आपके पर्स में अगर रहेगा तो बाकी लोग उसको देख के समझ सकेंगे कि भाई पेशेंट को इमरजेंसी है, और उसमें इमरजेंसी में फ़ोन नंबर्स भी अगर अवेलेबल है तो ज़्यादा अच्छा है कि आपको डॉक्टर, आपके घर वालों के नंबर्स हो तो आप उन्हें भी आ, कोई देख के कांटेक्ट कर सकता है उनका उस कार्ड को देख के, और एटलीस्ट समझ पाएगा कि आपको क्या प्रॉब्लम है ताकि आपको हॉस्पिटल पहुंचाया जा सके। आ, जैसा कि मैं आपको कह रहा था कि मैं आपको लिस्ट दूंगा कि कौन-कौन सी चीज़ें आपको स्ट्रिक्टली अवॉइड करनी चाहिए और कौन-कौन सी चीज़ों को थोड़ा दूर रखना चाहिए और कौन-कौन से मेडिकल डिवाइसेस में इसमें इंटरफेरेंस हो सकता है, तो वो लिस्ट एक एग्जॉस्टिव लिस्ट है। Non M R I compatible device में कौन सी चीज़ें स्ट्रिक्टली अवॉइड करनी है, एम आर आई टेस्टिंग अवॉइड करनी है। दस साल से ज़्यादा पुराना माइक्रोवेव, यानी जो माइक्रोवेव बहुत पुराना है उसमें ज़्यादा हीट जनरेट होगी, ज़्यादा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगी, उसके पास जाने से अवॉइड करना है। वेल्डिंग वाले इक्विपमेंट जो वेल्डिंग करते हैं उसमें भी जो फ्लोअर फ्लेम थ्रोअर्स या जो रहते हैं उसमें भी बहुत ज़्यादा करंट जनरेट होता है, तो उसके पास जाने से बचना है। आ, रेडियो और टीवी स्टेशन जहाँ पे रेस्ट्रिक्टेड एरियाज है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड होता है, तो वहाँ पे नहीं जाना है। गैस पावर्ड चेन सॉज जो काटने के लिए चेन सॉ यूज़ करते हैं वो अगर गैस पावर्ड है तो वो वाली नहीं यूज़ करना है। डाई इलेक्ट्रिक हीटर्स नहीं उसके पास जाना है या उनको यूज़ करना है। इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट यानी बड़े इंडस्ट्रीज में जहाँ बहुत इलेक्ट्रिकल फील्ड है वहाँ नहीं जाना है। आ, जहाँ पॉटरी हो रही है यानी फायर जला के लोग मिट्टी के बर्तन बना रहे हैं तो उसके पास नहीं जाना है। मैग्नेटिक बेस्ड मैट्रेसेस को नहीं यूज़ करना है, या पेन थेरेपी प्रोडक्ट्स जो magnetic field non compatible devices है वहाँ उनको मैग्नेटिक मैट्रेस जो पेन when के लिए यूज़ करते हैं उनको नहीं यूज़ करना है। पावर लाइंस या पावर प्लांट्स के कॉन्टैक्ट में ज़्यादातर नहीं जाना है। ब्लास्ट फर्नेसेस में ज़्यादा नहीं जाना है। कंस्ट्रक्शन साइट्स पे जहाँ बहुत हेवी काम हो रहा है वहाँ पे आपको नहीं जाना है।
इसके अलावा अगर बहुत बड़े स्टीरियो स्पीकर्स हैं जो मैग्नेटिक फील्ड बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस करते हैं, खासकर पुराने ज़माने के स्टीरियो स्पीकर्स हैं, उनको आपको कैरी नहीं करना है, खासकर लेफ्ट शोल्डर पे जहाँ पे pacemaker लगा है। नर्व स्टिमुलेटर्स जो टेस्ट के लिए यूज़ करने किए जाते हैं, जिन्हें टेन यूनिट्स बोलते हैं, टेन यूनिट्स, उनको नहीं यूज़ करना है। और जंक यार्ड्स में जहाँ बहुत बड़े क्रेन्स यूज़ होते हैं, वहाँ पे बहुत ज़्यादा बड़े मैग्नेटिक डिवाइसेस होते हैं, तो वहाँ पे आपको नहीं जाना है। तो ये सारी चीज़ों को आपको हंड्रेड परसेंट अवॉइड करना है। नेक्स्ट है कौन कौन सी चीज़ों को मिनिमम एटलीस्ट सिक्स इंचेस का डिस्टेंस रखना है। उसमें सेल फोन्स को एटलीस्ट सिक्स इंचेस डिस्टेंस रखना है, पोर्टेबल डिजिटल म्यूजिक प्लेयर्स को सिक्स इंचेस पे रखना है, इंडक्शन रेंजेस को रखना है, लाइब्रेरी में थेफ्ट डिटेक्शन डिवाइसेस जो रहते हैं उनको आपको एटलीस्ट सिक्स इंच के डिस्टेंस में रखना है, लॉन मोवर्स जो आ, गैस वाले रहते हैं उनसे दूर रहना है, पावर ड्रिल्स से दूर रहना है, पावर से बड़े टूल्स को एटलीस्ट सिक्स इंच pacemaker से दूर रखना है, यानी आधा फुट दूर रखना है, रेडियो एंटीना से दूर रहना है, airport security सिस्टम से एटलीस्ट सिक्स इंच दूर रहना है। वहाँ पे आप अपना कार्ड दिखा सकते हो कि मेरा pacemaker का कार्ड है, इसे देख लीजिए, उससे थोड़ा दूर से चेकिंग कीजिए या हैंड फ्रिस्किंग कर लीजिए, डिवाइस उस पर मत लगाइए। इसके अलावा रिटेल स्टोर की जो सिक्योरिटी सिस्टम है जो आपके मॉल्स वगैरह में यूज़ होता है ताकि वहाँ में मटेरियल चोरी नहीं हो जाए, वहाँ पे आपको थोड़ा ध्यान रखना है कि वहाँ पे एटलीस्ट डिवाइस के डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में टच में सिक्स इंच का एटलीस्ट गैप रहना चाहिए, पास में नहीं आना है। स्नो ब्लोअर्स अगर गैस पावर्ड है तो उनसे दूर रहना है, सिक्योरिटी मैग्नेट्स कसिनोज वगैरह में भी जो रहते हैं उनसे दूर रहना है, गेमिंग कंसोल्स जो हैं, जो गेमिंग के कंसोल्स रहते हैं उनसे एटलीस्ट सिक्स इंच का डिस्टेंस मेंटेन करना है, हेयर ड्रायर को भी एटलीस्ट सिक्स इंच दूर रखना है, हेयर ड्रायर में भी काफ़ी इलेक्ट्रिक करंट रहता है, दूर रखना है। इलेक्ट्रॉनिक सिक्योरिटी सिस्टम जो घरों में इंस्टॉल किए जाते हैं उनके जो कंसोल यूनिट्स हैं उनसे भी एटलीस्ट सिक्स इंच दूर रहना है। डीमैग्नेटाइजिंग डिवाइसेस जो रहते हैं उन्हें डीमैग्नेटाइजर्स बोलते हैं, उनसे भी थोड़ा दूर रहना है। अब कौन कौन सी चीज़ों से मेडिकल डिवाइसेस है जिनसे कि इंटरफेरेंस हो सकता है, इसमें बोन डेंसिटी मेजर करने के जो अल्ट्रासाउंड होता है उससे हो सकता है, कॉटरी से हो सकता है, एक्सटर्नल डिफिब्रिलेशन जो करते हैं शॉक थेरेपी देते हैं उससे हो सकता है, डायथर्मी थेरेपी से हो सकता है, इलेक्ट्रोलिसिस जो करते हैं बाल बाल को जलाने के लिए या उनके हेयर बड्स को जलाने के लिए उनके यूज़ कर सकते हैं। हियरिंग एड्स जिनका कॉयल गले के चारों ओर रहता है उनसे थोड़ा फर्क पड़ सकता है। मैकेनिकल वेंटिलेटर जहाँ यूज़ करते हैं वहाँ पे फर्क पड़ सकता है। रेडिएशन थेरेपी करते हैं उनसे फर्क पड़ सकता है। लिथोट्रिप्सी डिवाइसेस जो किडनी के पथरी को तोड़ने के लिए यूज़ करते हैं उनसे फर्क पड़ सकता है। heart के लिए जो रेडियो फ्रीक्वेंसी अब्लेशन करते हैं उनके इलेक्ट्रोड या कैथेटर से फर्क पड़ सकता है। रेस्पिरेशन रेट या श्वास की गति को देखने वाले जो मॉनिटर्स रहते हैं उनसे फर्क पड़ सकता है। और डायग्नोस्टिक या थेरेप्यूटिक अल्ट्रासाउंड की बीम्स जो आते हैं उनसे भी थोड़ा सा फर्क पड़ सकता है, थोड़ा इंटरफेरेंस हो सकता है। ऑब्वियसली ये सारी चीज़ें पूरी तरह बैंड नहीं है, एक्स्ट्रा कॉशन इसको रखने की ज़रूरत है। और लास्ट में हम बात करेंगे कि pacemaker रिलेटेड अगर किसी व्यक्ति की डेथ अगर हो जाए तो क्या दिक्कत होगी। ज़्यादातर हमारे हिंदू धर्म में ये होता है कि अगर किसी पेशेंट की डेथ हो जाती है तो बॉडी को जला देते हैं। अब जलाने में क्या चक्कर है कि pacemaker बेसिकली बैटरी है और आप सब जानते हैं कि अगर कोई बैटरी वाली चीज़ फायर के कॉन्टैक्ट में आएगी तो बर्स्ट हो जाएगा, रप्चर हो जाएगा।
हमने एक already separate full detail video किया है जहाँ pacemaker फायर के कॉन्टैक्ट में नहीं आए उसके बारे में बात की है। पर अगर ऐसा एक्चुअल में आप पेशेंट की डेथ हो गई जिसको कोई भी नॉन कार्डियक कारण से pacemaker मतलब पेशेंट की डेथ हो गई, pacemaker लगा था, तो आप बॉडी को जलाने से पहले pacemaker को वहाँ पे चीरा लगा के pacemaker को device को निकाल दे। लीड अंदर रहने छोड़ सकते हैं, लीड गल जाएगी उस पर फर्क नहीं पड़ेगा, पर बैटरी को निकालने नहीं तो बॉडी को जब आप आग में डालेंगे तो बर्स्ट हो सकती है। बॉडी को दफना रहे हैं तो फर्क नहीं पड़ेगा, हालांकि उसमें भी थोड़ा ग्राउंड में मेटल टॉक्सिसिटी हो सकती है, पर बेटर है कि वो device को निकाल दे। वो device हॉस्पिटल को आप डोनेट कर सकते हैं कि उसमें थोड़ी बैटरी लाइफ अगर हो तो किसी पुअर पेशेंट में वो यूज़ हो सकती है। दो चार साल अगर बैटरी लाइफ या आठ साल बचा हो तो ऑब्वियसली ये डेवलपिंग कंट्री में ही होता है, लेकिन आप कभी कभार वैसी चीज़ें हो सकती है। तो अगर आपका pacemaker ख़त्म नहीं हुआ है और पेशेंट की डेथ हो गई फॉर वट एवर रीज़न, हिंदू से आज के हिसाब से अगर आप बॉडी को जलाना चाहते हैं तो pacemaker का device को निकाल के उसके बाद बॉडी को जलाइए, नहीं तो जान का खतरा हो सकता है और एक्सप्लोजन जलाते समय बहुत ज़्यादा हो सकता है, जिसमें आसपास के लोगों को बर्न्स हो सकते हैं, जल सकते हैं, जान का खतरा हो सकता है, रिस्क हो सकता है। तो आज के टॉपिक में pacemaker संबंधित precautions के बारे में हमने बात की। यदि इस टॉपिक को संबंधित आपके कोई कमेंट्स, क्वेरी, सजेशन है, कोई और टॉपिक्स पर आप चाहते हैं वीडियोस बनाएं, कोई पेशेंट रिलेटेड क्वेरीज है तो नीचे कमेंट सेक्शन में उनके बारे में बताइए, हम उन्हें कवर करने का जरूर प्रयास करेंगे। अंत में मैं Dr Navin Agrawal तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करूंगा कि आपने इस टॉपिक को एंड तक देखा। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उन्हें रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसा करने से चैनल को कंटिन्यू करने के लिए हमें मोटिवेशन और इंस्पिरेशन मिलती है। जो लोग ये सारा बड़े बड़े टॉपिक्स को फुल डिटेल में नहीं देखना चाहते उनके लिए रेगुलर बेसिस पे हम यूट्यूब शॉर्ट्स अपलोड कर रहे हैं। ये यूट्यूब शॉर्ट्स में आप सारे टॉपिक्स का ब्रीफ समरी या जिस्ट आपको बताते हैं, आप उन्हें देखकर सर्च कर सकते हैं। अगर आप ये सारे टॉपिक में ढूंढे कैसे आपके मतलब का टॉपिक, उसका प्रॉब्लम है, तो हमारे चैनल का प्लेलिस्ट का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में छोड़ दे रहा हूँ। आप ये लिंक को क्लिक कर सकते हैं, जिसमें आपको BP, sugar, cholesterol, heart attack से रिलेटेड जो भी इश्यूज है उसका लिंक मिल जाएगा। आप उस स्पेसिफिक लिंक पे जाइए, उसमें आपको आपके मतलब के टॉपिक्स मिल जाएंगे, तो आप उसे डायरेक्टली क्लिक कर सकते हैं, तो आपको ज़्यादा रेलेवेंट और ज़्यादा यूजफुल कंटेंट मिलेगा। Thank you.